नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे यूपी जूनियर एडेड की जो वैकेंसी आई है उसका आप आवेदन फॉर्म कैसे भरेंगे, पूरा एक एक स्टेप देखेंगे। साथ ही साथ जो एक दो डाउट हैं और लोगों के, उसको भी हम इसमें जो है वो क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले हम डाउट ही क्लियर कर देते हैं, उसके बाद इस फॉर्म के आवेदन के जो सभी स्टेप है उसको देखेंगे। तो सबसे पहला डाउट अर्हता के संदर्भ में आ रहा था कि क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी जगह ये लोग कह रहे थे कि केवल और केवल ग्रेजुएशन मांगा गया है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। न्यूनतम अर्हता के अंतर्गत किसी भी मान्यता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल के सहायक अध्यापक पद के लिए जो अर्हताएं हैं वो आप देखिए तो कोई अध्यापक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम जो है आपके पास होना चाहिए, या करके प्रारंभिक जो शिक्षा है उसमें द्विवर्षीय डिप्लोमा यानी कि या तो डीएलएड होना चाहिए, या तो 50% अंक के साथ स्नातक तथा शिक्षा स्नातक जैसे कि बीएड वगैरह होना चाहिए, या फिर बेसिक टीचिंग सर्टिफिकेट बीटीसी, या फिर बीएलएड प्रारंभिक शिक्षा में 4 वर्षीय उपाधि, ये सभी चीजें आपके पास होनी चाहिए। साथ ही साथ आपका जो शिक्षक पात्रता परीक्षा है उसके संदर्भ में भी लास्ट में दिया गया है कि बाकी जो भी इससे संबंधित छात्र हैं उसको पढ़ सकते हैं। पर लास्ट में देखिए, राज्य सरकार अथवा भारत सरकार द्वारा संचालित अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी कि उच्च प्राथमिक स्तर को भी आपको उत्तीर्ण जो है वो किया होना चाहिए। तो यानी दोनों ही चीजें आपकी होनी चाहिए। इसी प्रकार प्रधानाध्यापक पद के लिए भी इसमें अर्हताएं जो है वो दे रखी हैं, जिसमें 5 वर्ष का आपको पहले ही मैंने बताया कि अनुभव भी जो है वो मांगा गया है। आयु सीमा के संदर्भ में भी प्रश्न आ रहा था, वो भी मैं आपको क्लियर कर दूं कि सहायक अध्यापक या सहायक अध्यापक की जो भर्ती है उसके लिए आवश्यक है कि अभ्यर्थी ने विज्ञापन के दिनांक को 21 वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और 40 वर्ष से अधिक की आयु प्राप्त ना की हो। क्लियर लिखा गया है, इधर साइड लिखा भी है सहायक अध्यापक के पद के संदर्भ में ये 21 वर्ष मिनिमम आयु है और प्रधानाध्यापक के लिए ये 30 वर्ष आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए। साथ ही साथ अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों के मामले में ऊपरी जो आयु है, नीचे वाली आयु फिक्स है सबके लिए, पर जो ऊपरी आयु सीमा है वो 5 वर्ष अधिक होगी, जैसे कि राज्य सरकार द्वारा समय समय पर उपबंधित भी किया जा रहा है। ऊपरी आयु मतलब जो ये 40 वर्ष वाली आयु है, इसमें जो है वो कैटेगरी वाइज छूट भी जो है वो मिलेगी। तो ये दो मेन प्रश्न सबसे ज्यादा आ रहे थे। अब हम देखते हैं हमारा फॉर्म। तो ये आपकी वेबसाइट है official U P D L Ed dot G O V dot in, इस पर आप विजिट करेंगे तो यहाँ पर आपको सभी ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जहाँ पर गाइडलाइंस वगैरह भी पढ़ सकते हैं सारी, और यहाँ पर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करके ये आपके सभी एक एक सिंगल सिंगल ऑप्शन दे रखे हैं। तो यहाँ पर आप जो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन है इस पर जो है वो क्लिक करेंगे, इसी में ही आपका दूसरा पेज खुलेगा जिसमें ये सभी सबसे पहले दिशा निर्देश लिखे जाएंगे, जब आप चाहें तो पढ़ सकते हैं अपना जो आवेदन है वो उसको करने से पहले। शुल्क 700 रुपये है सहायक अध्यापक के लिए, जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए, और अगर दोनों भरेंगे तो 900। इसी प्रकार एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 500 फीस है, दोनों भरेंगे तो 700। और जो दिव्यांग अभ्यर्थी हैं उनके लिए ये 300 फीस रखी गई और दोनों पदों के लिए 400। बाकी यहाँ पर और भी चीज़ें लिखी गई हैं कि मोबाइल नंबर के साथ-साथ आपके पास एक ईमेल आईडी भी होनी चाहिए, क्योंकि दोनों पर ही ओ टी पी आपका जाता है, तो इस चीज़ का जरूर ध्यान रखिएगा। और ये सारे यहाँ पर लिखे हुए हैं। एक चीज़ यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर के संदर्भ में भी लिखा गया है, और फोटो जो है वो आपकी 10 से 50 के बी की होनी चाहिए और सिग्नेचर 5 से 20 के बी। फोटो के संदर्भ में एक विशेष दिशा निर्देश भी दिया गया है जो अलग से मैं अभी आपको दिखा दूंगा जब फोटो वाला सेक्शन वहां पर पूछा जाएगा। उसमें अगर आप गलती करेंगे तो फॉर्म भी आपका रिजेक्ट हो सकता है। यहाँ पर लिखा है, मैंने ऊपर दिशा निर्देश पढ़ लिए हैं, तो इस पर आप टिक यूं इस प्रकार से करेंगे तो आपको जो सारी चीज़ें फिल करनी है उसके लिए नीचे ऑप्शन पंजीकरण के लिए यहाँ क्लिक करें, ये आ जाएगा। इस पर जब आप क्लिक करेंगे उसके बाद ये आपका पूरा फॉर्म जो है वो खुल के आ जाएगा, जहां पर सबसे पहला कैंडिडेट नेम करना है, फिर father name, mother name, date of birth. Category में आप देखेंगे तो ये जो भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं वो भर सकते हैं। स्पेशल कैटेगरी में आप देखेंगे तो ये जो भी आप जिससे बिलोंग करते हैं वो भर सकते हैं। इसी प्रकार जेंडर, उसके बाद ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, उसी के साथ साथ ट्रेनिंग कोर्स पास में आपको ये भरना है कि आपने कौन सा कोर्स किया है, डीएलएड, बीएड, यहाँ तक देखिए सभी कोर्स दे रखे हैं। यहाँ पर डीएड भी दे रखा है, बीएलएड भी दे रखा है, तो सभी कोर्स को शामिल किया गया है, जो भी आप संबंधित होंगे उससे भर सकते हैं। साथ ही साथ टीचर एलिजिबिलिटी जो टेस्ट है इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसमें ऊपर को जब आप फिल करेंगे तभी नीचे खुलेगा ऑप्शन। तो डीएलएड वाले पे जैसे हमने क्लिक कर दिया है तो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट में आपके पास दो ऑप्शन मिलेंगे, या तो आपके पास यूपी टेट होना चाहिए क्लियर, या तो आपके पास जो है वो सी टेट जो है वो क्लियर होना चाहिए। और यहाँ पर जो भी आप जैसे यूपी टेट या सी टेट में से हमने सी टेट ही फिल कर दिया, उसके बाद यहाँ पर उसी की आपसे डिटेल जो है पूरी मांग ली जाएगी, जिसके अंतर्गत सबसे पहले जैसे आपने डीएलएड फिल किया है तो डीएलएड की पूरी डिटेल भरनी होगी, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन बोर्ड या यूनिवर्सिटी का दे रखा है, जो भी आप यहाँ पर फिल करेंगे। नॉर्मली आपने अगर यूपी से किया है तो इसमें सबसे पहला ही ऑप्शन परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी का आ रहा है, आप इसको क्लिक कर सकते हैं। रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट में आपको ये डेट फिल करनी है, जो कि आपको अपने विद्यालय के माध्यम से पता चलेगी, क्योंकि बहुत से ऐसे छात्र हैं जिनको अभी तक मार्कशीट जो है वो नहीं मिली है। पासिंग ईयर यहाँ पर भरना है आपको, उसके बाद यहाँ पर रोल नंबर फिल करना है या फिर इनरोलमेंट नंबर भी फिल कर सकते हैं आप। मार्कशीट नंबर अगर नहीं मिली है तो एक ऑप्शन आपको ये भी दिया जा रहा है कि एन डॉट ए करके भी आप यहाँ पर जो है वो फिल कर सकते हैं। ये आपका एक ऑप्शन के तौर पर है, पर अगर आप अपने विद्यालय में बात कर लीजिए, मार्कशीट नंबर आपको मिल जाता है तो यहाँ पर मार्कशीट नंबर जो है वो फिल कर सकते हैं। विद्यालय के माध्यम से आपको ये प्रोवाइड करा दिया जाता है, तो एक बार पता अवश्य कर लीजिएगा। उसके बाद एग्जाम टोटल मार्क्स आपके कितने हैं, उसमें से आपने कितने प्राप्त किए और उसी के आधार पर परसेंटेज स्वयं से जो है वो लिखकर आ जाएगा। जैसे कि हम मान लेते हैं।
यहाँ पर हमने जैसे 1500 मार्क्स फिल कर दिए, उसके बाद जैसे यहाँ पे हम इसमें से 1200 लिख देते हैं नंबर कि हमारे आए, तो हम जैसे इस पे क्लिक करेंगे परसेंटेज अपने आप यहाँ पर शो कर देगा। और यहीं पे 1200 की जगह हम देखिए 1300 करके दिखाते हैं आपको, तो अपने आप परसेंटेज जो है यहाँ पर जितना होगा वो आ जाएगा। सेम चीज़ सीटेट का भी आपको फिल करना है, यहाँ पर किस बोर्ड से है, यानी कि अगर यूपी टेट आपने सेलेक्ट किया होगा तो उसके लिए आप परीक्षा नामक पीएनपी भरेंगे, वैसे आप सीबीएसई भरेंगे जब सीटेट के लिए करेंगे, या कुछ और है तो अदर भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इसका डेट लिखनी होगी, रिजल्ट डिक्लेरेशन की, पासिंग ईयर लिखना होगा, इसी प्रकार रोल नंबर, मार्कशीट नंबर, और ये सारी चीज़ें आप देखेंगे तो जो डिजी लॉकर से आप डाउनलोड करते हैं अपनी मार्कशीट, जिन्होंने अभी किया उनको तो नहीं मिलेगा, जिन्होंने पहले किया वो डिजी लॉकर से अपने डाउनलोड कर सकते हैं मार्कशीट। कुछ डिटेल आपको वहाँ पर भी जो इसमें भरने के संदर्भ में मिल जाएगी, और जो चीज़ ना हो उसकी जगह मैंने पहले बताया एनए जो है वो फिल कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर सारी चीज़ें फिल करके ये जो है जहाँ पर जो कैप्चा लिखा होगा इसको यहाँ पर फिल करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। मैं एक बार डिटेल भी आपको दिखा देता हूँ कि एक सैंपल के तौर पर कैसे क्या चीज़ें रहेंगी, जैसे कैंडिडेट नेम ये वगैरह सारी चीज़ें आपकी लिखी हुई हैं। ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, इस टाइप से ही आपको लगभग भरनी है, जिसमें ये सारे परसेंटेज भरने के बाद ये आप कैप्चा फिल करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपका क्या आएगा पेज, ये जो भी आप डिटेल भरेंगे वो एक बार आपको दिखाई जाएगी कि आप एक बार डिटेल देख लीजिए और कंफर्म कर लीजिए कि यहाँ पर कोई चीज़ गलत नहीं है। अगर कुछ आपको यहाँ पर देखने में गलत लिखना है लगता है तो इस बैक वाले बटन पर क्लिक करेंगे, और यदि आपको नहीं लगता है तो इस फाइनल सबमिट पर जो है आप क्लिक करेंगे। फाइनल सबमिट पर क्लिक करने के बाद ये लिख के आएगा कि आप इसके बाद इसमें कोई भी चेंज कर नहीं कर सकते हैं, तो क्या आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं फाइनली या फिर नहीं। तो फिर आप अगर कंफर्म है कि हाँ सारी इसमें चीज़ें सही हैं तो यस प्लीज़ do पर जो है वो क्लिक करेंगे। उसके बाद बात करें नेक्स्ट पेज पे, तो ये आपको मैसेज स्क्रीन पर जो है वो फ्लैश होगा कि आपने सक्सेसफुली अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो कर लिया है, और जो ओटीपी है यहाँ लिखा है ना कि रजिस्ट्रेशन नंबर आपका मोबाइल नंबर पर और साथ ही साथ जो जो रजिस्ट्रेशन डिटेल है वो ओटीपी के साथ आपकी ईमेल आईडी पर जो है वो भेज दी गई है। तो दोनों ही मैंने कहा था इसके लिए वर्किंग कंडीशन वाला आपका जो है वो होना चाहिए। फिर जो भी आपको वहाँ पर डिटेल मिलेगी उसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और जो वन टाइम पासवर्ड आपको मिलेगा वो फिल करना होगा। यदि आपको नहीं मिलता है, इन केस नहीं मिलता है आपको, तो यहाँ पर ऑप्शन भी आपको दे रखा है रीसेंड और फॉरगेट वन टाइम पासवर्ड या रजिस्ट्रेशन नंबर, तो यहाँ पर क्लिक करके आप फिर से जो है वो भेज सकते हैं। जो भी कैप्चा यहाँ पर दिया होगा उसको आप जो है वो फिल करेंगे यहाँ पर और लॉगिन पर जो है वो क्लिक करेंगे। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आपकी जो भी डिटेल होगी वो आपको फिल कर देगी, दिख शो कर देगा यहाँ पर। और फिर यहाँ पर आपको category certificate date, sub category certificate date, vacancy applying for, ये सारे ऑप्शन दिए जाएंगे। इसमें क्या-क्या है ऑप्शन वो भी आपको दिखाते हैं। जैसे कैटेगरी सर्टिफिकेट डेट अगर आपने लगाया होगा तो उसकी डेट भरनी होगी। वैकेंसी अप्लाइंग फॉर जो है इसमें तीन ऑप्शन दे रखे हैं, असिस्टेंट टीचर वाला, जूनियर एडेड एग्जाम और साथ ही साथ दोनों, या तो फिर प्रिंसिपल का केवल सिंगल भरना चाहते हैं, तो जो भी आपने फिल किया होगा उस पर जो है आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो एग्जामिनेशन सेंटर सिटी यहाँ पर नीचे उसके ऑप्शन दे रखा है, जो भी आप सिटी यहाँ पर चूज़ करेंगे वो वहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। ऊपर वाले ऑप्शन में दिखा देते हैं, चलिए नीचे नहीं तो एग्जामिनेशन सेंटर सिटी में जहाँ पर भी आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो फिल करेंगे। कैप्चा फिल करके यहाँ पर सबमिट पर जो है वो क्लिक करेंगे। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, अगर आप प्रिंसिपल के लिए भर रहे हैं तो आपका कितना जो है इसी वाले में ही अगर आपने दोनों के लिए भरा है तो नीचे ही आपसे ये भी पूछा जाएगा कि टीचर के लिए आपको अपॉइंटमेंट जो है आपने कब स्टार्ट किया था। देखिए वहाँ पर तारीख आपको डालनी पड़ेगी, टोटल एक्सपीरियंस जो है वो यहाँ पर आपका कितने साल का है वो लिख कर जो है वो आ जाएगा, अगर आप प्रिंसिपल पद जो है उसके लिए भी फिल कर रहे हैं। बाकी एग्जाम सिटी मैंने पहले ही बता दिया कि जो भी होगी वहाँ पर आप उसमें से चूज़ कर लेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने पर इस प्रकार से पूरी डिटेल आपकी इसी में जो है वो ऐड होकर जो है वो दिखा देगा। और इसमें प्रत्येक लेवल पर फॉर्म में जैसे आप सबमिट करेंगे ये आपसे पूछेगा ज़रूर कि आप कोई चेंज नहीं कर सकते हैं, क्या आप फाइनली रजिस्ट्रेशन के लिए करना चाहते हैं, तो यस प्लीज़ do. अगर कुछ आपको लगता है कि बदलना चाहते हैं तो नो पर जो है वो क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे सक्सेसफुली तो आपको इस टाइप से दो चीज़ें लिख के आ जाएंगी, क्लिक here to proceed और download declaration form for uploading. तो अब यहाँ पर विशेष ध्यान आपको ये देना है कि आपको प्रोसीड नहीं करना है, आपको ये डिक्लेरेशन फॉर्म जो है वो डाउनलोड करना है। ये डाउनलोड जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप पीडीएफ फॉर्म में इसे डाउनलोड कर लेंगे। इसका आपको निकालना पड़ेगा प्रिंट आउट। प्रिंट आउट जब आप निकालेंगे कुछ इस प्रकार से पूरा आपका जो फॉर्म होगा वो दिखाएगा। इस फॉर्म में जब नीचे आप देखेंगे ये जो लाइनें लिखी हुई हैं कि मैंने ऑनलाइन आवेदन पत्र में अंकित प्रविष्टियों का प्रिंट निकालकर, ये सारी जो पूरी लाइनें लिखी होंगी, प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको ये यहाँ लिखनी पड़ेंगी स्वयं से। जिस चीज़ का विशेष ध्यान दीजिएगा, इसमें दिशा निर्देश में लिखा है कि जो लाइनें यहाँ पर लिखी जाएंगी वो आप स्वयं से ही लिखें, किसी और से जो है वो ना लिखवाएं। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि इस डिक्लेरेशन फॉर्म में ही आप देखेंगे तो ये ऊपर आपको टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन ये सभी भी मार्क्स फिल करने होंगे जो कि ऊपर वाले स्टेप में ही थे, जहां पर आपको ये एक्सपीरियंस टीचर वाला मैंने ऑप्शन बताया था, उसी के नीचे ही आप देखेंगे तो टेंथ, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन में बोर्ड यूनिवर्सिटी आपको फिल करना था, result declaration date, passing year, roll number, marksheet number, total number, कितने आपने मार्क्स पास किया और परसेंटेज अपने आप जो है वो आ जाएगा। तो ये इसी स्टेप से ही जस्ट पहले था, एग्जाम सिटी डाल के और आपको कैप्चा जो है वो फिल करने देना है।
वापस उसी स्टेप पे आ जाते हैं डिक्लेरेशन फॉर्म वाले, और ये जो आपको डाउनलोड करके डिक्लेरेशन में लिखना है, इसको आपको अपलोड जब फोटो साइन आपको करना है वहाँ पर जो है अपलो-, अपलोड करना है। तो आप स्कैन करके इसको रखे रहेंगे और ये जो मैंने बताया था नीचे लाइनें लिखनी है वो आप स्वयं से लिखेंगे, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा और इसको रखे रहिए स्कैन करके। अब हम इसी के ही नेक्स्ट स्टेप पर बढ़ेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि किसी भी टाइम पर आपका ये लॉग आउट भी हो सकता है, क्योंकि वेबसाइट इतनी क्लियर नहीं चलती है। तो जब भी लॉग आउट होगा तो हो सकता है आपसे एक नया पासवर्ड बनाने को लेकर कहा जाए, तो जिसमें आप वन टाइम पासवर्ड या पिन आपसे जो आपको ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर पे आया होगा वो डालना होगा, न्यू पासवर्ड बनाना होगा, कंफर्म न्यू पासवर्ड पर क्लिक करना होगा और जो भी यहाँ पर पासवर्ड बनाना होगा वो इसमें जो रिक्वायरमेंट होती है, एक कैपिटल में लेटर हो, नंबर भी हो, एक अल्फा न्यूमेरिक भी हो, उन सभी का ध्यान रखिएगा। अब न्यू पासवर्ड और कंफर्म न्यू पासवर्ड डालने के बाद फिर से आपको लॉगिन करने को इस प्रकार से दिखाएगा, जिसमें लॉगिन करेंगे आप तो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालकर जो है वो और कैप्चा फिल करके कर देंगे। जब आप लॉगिन करेंगे तो इस टाइप से आपको दिखा देगा कि डाउनलोड डिक्लेरेशन फॉर्म अगर आपने नहीं किया है तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा जो स्टेप है वो आपको फीस पेमेंट करनी है, फिर आपको रजिस्ट्रेशन जो पार्ट टू है, फिल रजिस्ट्रेशन पार्ट टू, उस पर क्लिक करना है। बाद में फोटो आपको और सिग्नेचर अपलोड करना है और बाद में लास्ट में आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट होगा। यानी हम पहला स्टेप तक पहुँच चुके हैं। स्टेप टू में अब आप फीस पेमेंट के लिए पे फीस पर जो है वो क्लिक करेंगे और उसके बाद जितनी भी आपकी फीस होगी जिससे संबंधित वो आप बैंक जो यहाँ पर दे रखी है अलग-अलग उसके माध्यम से कर सकते हैं। इस टाइप से आपको लिख के आएगा select mode of payment for registration, तो यहाँ पर एस बी आई मोब्स करके लिखा है, इसको आपको क्लिक करना होगा, फिर प्रोसीड फॉर पेमेंट पर जो है वो क्लिक करना होगा। ये सभी ऑप्शन है बैंक के लिए, जिसमें किसी किसी में बैंक चार्जेस भी हैं, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे S B I net banking के लिए ग्यारह रुपये आठ पैसे करके ये आपका दे रखा है, अदर बैंक का है तो सत्तर रुपये सात पैसे इस टाइप से। स्टेट बैंक का डेबिट कार्ड या अदर कोई बैंक का डेबिट कार्ड है तो कोई भी बैंक शुल्क जो है वो नहीं लगेगा। तो अगर आपके पास है कोई डेबिट कार्ड तो उसी से पेमेंट करिए। बाकी यहाँ पर क्रेडिट कार्ड वगैरह की भी है चार्जेस ग्यारह रुपये, और सबसे ज़्यादा चार्जेस आप देख रहे हैं तो ये आपका जो चालान के थ्रू आप करते हैं वो फिफ्टी नाइन रुपये रखा गया है। तो ये कोशिश कीजिए ना ही करिए, अगर आपके पास नहीं है इनकेस तभी आप इसको अप्लाई कीजिए। साथ ही साथ यूपीआई से पेमेंट तो आप सभी के पास फ़ोन पे, गूगल पे ये सब होता है, तो उसके भी चार्जेस जीरो ही रुपये हैं। तो जो भी आप इसमें से करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे जिस भी माध्यम से, तो ये आपको इस प्रकार से शो करेगा। इसमें से जो भी आप जिससे भी रिलेटेड सारी जो जानकारी है वो यहाँ पर फिल करेगा। आप अपना कंफर्म करके यहाँ पर जो पेमेंट है वो करेंगे। लास्ट में आपके पास ये एक रेफरेंस नंबर वगैरह जो है वो आ जाएगा। इसको ज़रूर फ्यूचर के लिए रख सकते हैं सेव करके।
फिर उसके बाद ये पूरा जो आपका प्रोसीजर होगा वो यहाँ पर लिख के आ जाएगा। फिर यहाँ पर लास्ट में आपका पेमेंट पे क्लियर लिख के आएगा कि आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो गया है या नहीं हुआ है। और अगर इन केस आपका पेमेंट में बैलेंस कट जाता है और आपका जो मैसेज है इस प्रकार से नहीं शो करता है, डायरेक्ट लॉग आउट हो जाता है, तो टेंशन ना लीजिएगा, फिर से आप लॉग इन कीजिएगा। यहाँ पर जो आपका जो फीस का यहाँ पर लिख के आ रहा है ये आप यहाँ पर देखेंगे फीस पेड करके लिख कर आ जाएगा। कुछ दो से तीन मिनट बाद आपको इंतजार करना पड़ेगा। और अगर नहीं भी लिखा है यहाँ पर फिर से आपको शो करे तो उस पर फिर से ही क्लिक कीजिएगा, वो वेरीफाई हो जाता है एक दो मिनट में खुद से, और तब आपका जो फीस पेमेंट है यहाँ पर स्टेटस लिख के आ जाएगा। फिर आप जो इसका नेक्स्ट है फिल रजिस्ट्रेशन पार्ट टू, उस पर जो है वो क्लिक करेंगे और ये भी देखिएगा यही जो आपने फिल किया है उसकी डिटेल भी नीचे जो है आपको इस प्रकार से नीचे लिखकर जो है वो आने लगेगी। जो रजिस्ट्रेशन पार्ट टू है जब उस पर क्लिक करेंगे तो उसमें आपको यहाँ पर पेरेंट्स या गार्जियन नेम फिल करना होगा, एड्रेस फिल करना होगा, उसके साथ साथ पिन कोड फिल करना होगा, नेशनैलिटी, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, कैप्चा, ये सारी चीज़ें फिल करनी होंगी। इस प्रकार से आप देख भी सकते हैं कि ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी होगी। आईडी टाइप में ये जरूर ध्यान रखिएगा कि जो आपके पास हो, जैसे आप जब पेपर देने जाए तो वहाँ पर आप उसको दिखा सकें। अगर आपके पास ऐसी कोई आईडी है जो है नहीं और आप एक नंबर के थ्रू भर रहे हैं तो ना करिएगा, जो आपके पास हो वही यहाँ पर आईडी जो है वो भरिएगा। ये सारी जो डिटेल है वो भरने के बाद आप जो है वो सबमिट पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपको एक बार जो अपनी डिटेल है वो शो करेगा और यहाँ पर I agree वाले पर टिक करना होगा। अगर आपको चेंज करना चाहते हैं तो बैक भी कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पर ये इस प्रकार से मैसेज फ्लैश शो करेगा कि आप चेंज करना तो नहीं चाहते हैं, क्योंकि फिर दोबारा चेंज नहीं कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट स्टेप में आप देखेंगे तो सक्सेसफुली आपको इस टाइप से जब आप प्रोसीड करेंगे तो लिख के आ जाएगा। Click here to upload document करके भी ऑप्शन आपको यहाँ पर शो करेगा। इसमें क्लिक करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आप देखेंगे तो ये भी स्टेप आपका ग्रीन हो जाएगा फॉर्म फिल्ड करके। चौथा जो स्टेप है अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर, वो वाला जो है वो आ जाएगा। यहीं पर मैंने आपसे कहा था कि जो आपने स्कैन किया था वो फाइल आपको देखिए सबसे पहले लिखी है अपलोड अंडरटेकिंग, ये एक फाइल यहाँ पर आपको अपलोड करनी होगी, जो हमने स्टार्टिंग में आपको कहा था प्रिंट आउट निकाल कर स्वयं से पेन से आपको वो चीज़ें लिखनी है और लिखने के बाद आपको उसको स्कैन करना है और स्कैन करने के बाद वही फाइल यहाँ पर अपलोड करनी है। ये भी लिखा है कि जो साइज है वो आपका 150 केबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। यहाँ पर आपको अब फोटो अपलोड करनी है और यहाँ पर आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। सिग्नेचर के लिए मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि एक विशेष यहाँ पर एक बिंदु दिया गया है जिसको अगर नहीं आप ध्यान देंगे तो आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो सकता है। और जो वो मेन बिंदु है वो ये है कि जो आपकी जो सिग्नेचर है, ये देखिए सिग्नेचर इमेज लिखा है, ये आपका वाइट पेपर पर होना चाहिए और किससे, ब्लैक इंक पेन से होना चाहिए। क्लियर लिखा गया है, आप ब्लू से नहीं करेंगे, ब्लैक से ही जो है वो करेंगे। साइज वगैरह भी देख सकते हैं।
इस प्रकार से विद और लेंथ हाइट जो है इसके दे रखा है और जो साइज़ है वो दो के बी से दस के बी के जो है वो बीच होना चाहिए। ये सिग्नेचर के संदर्भ में है। फोटो जो है उसके संदर्भ में भी आप देख सकते हैं, ये आपकी विड्थ दे रखी है 3.5 सेंटीमीटर और हाइट 4.5 सेंटीमीटर दे रखी है। साथ ही साथ दिशा निर्देश भी दिए गए हैं कि आप किसी प्रकार से कैप, हैट या डार्क ग्लासेस ये सब नहीं लगाएंगे। और साथ ही साथ अगर आप ग्लास लगाते हैं, चश्मा लगाते भी हैं तो रिफ्लेक्शन किसी प्रकार का नहीं होना चाहिए। आपकी जो आंखें हैं वो एकदम क्लियर जो है वो दिखनी चाहिए। आपकी आंखें जैसे आप कैमरा से खींचते हैं फोटो तो रेड आई होती हैं, वो इफेक्ट नहीं होना चाहिए। किसी प्रकार की कोई शैडो वगैरह नहीं होनी चाहिए। आप कहने का मतलब है क्लियर आप दिखने चाहिए। और यहाँ पर जो कैमरा है उसमें आप एकदम स्ट्रेट देखना चाहिए, ये नहीं कि शाहरुख खान वाले पोज में फ़ोटो खिंचा रहे हैं। और ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिशा निर्देश दिए गए हैं। फोटो के साइज भी लिखा गया है, बीस की भी जो है इससे ऊपर का आपका जो फाइल साइज है वो नहीं होना चाहिए। और लिखा है कि if the file is more than twenty K B then आपको इस सेटिंग जो है वो करके उसका जो डी पी आई रेजोल्यूशन वगैरह है वो एडजस्ट करना होगा और उसको सही जो है वो करना होगा। वापस से फॉर्म पर जाते हैं तो यहाँ पर इसी प्रकार फॉर्म अपलोड आप फोटोग्राफ भी करेंगे, आप उसके बाद सिग्नेचर करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, क्लिक here to preview पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस टाइप से आपका पूरा जो फिल किया होगा आपने, ये आप स्कैन कर, करें जो आपने होगा वो शो कर देगा। नीचे जो भी आपकी फोटोग्राफ आपने अपलोड की होगी वो शो कर देगा। फिर आपका जो सिग्नेचर होगा वो यहाँ पर शो कर देगा और कैप्चा जो है आपको फिल करना होगा। ये सारी चीज़ें आपको इस प्रकार से यहाँ पर दिख जाएंगी। फिर आप डिक्लेरेशन फॉर्म पर फिर से क्लिक करने के लिए कहेगा कि आप कोई भी चेंज जो है इसमें फिर नहीं कर सकते हैं, तो यस प्लीज़ do, या कुछ चेंज करना चाहते हैं तो नो पर क्लिक कर सकते हैं। और जब आप यस पे क्लिक कर देंगे तो डॉक्यूमेंट अपलोड सक्सेसफुली आपका यहाँ पर मैसेज शो कर देगा। क्लिक here to proceed पर फिर से आप जो है वो क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर जो चौथा वाला स्टेप है इमेज अपलोडेड, वो भी ग्रीन आपका हो जाएगा। तो अभी तक हम पूरे इतने जो स्टेप है कंप्लीट कर चुके हैं और ये लास्ट का आपका प्रिंट फॉर्म वाला ऑप्शन आएगा, इस पर आप जो है वो क्लिक करेंगे और इस प्रकार से आपका जो पूरा जो फॉर्म आपने भरा होगा उसका प्रिंट आउट निकाल कर फ्यूचर के लिए जो है वो रख सकते हैं। तो ये आपका पूरा इस टाइप से लास्ट में प्रिंट आउट निकल कर आएगा, जहां पर जो भी सारी डिटेल आपने जो है वो भरी होगी वो शो करेगी। इस फॉर्म में सबसे बड़ी एक खामी ये है कि आपसे कहीं पर भी ये नहीं पूछा जा रहा है कि आप किस विषय के लिए जो है वो अप्लाई करना चाहते हैं, क्योंकि अलग-अलग आपके विषय जो हैं उसमें दे रखे हैं, जैसे कि मैथ साइंस हो गया, हिंदी इंग्लिश हो गया या सोशल साइंस हो गया। तो पूरे ही फॉर्म में सबसे बड़ी यही खामी है कि कहीं पर भी इस प्रकार से विषय जो है वो नहीं पूछा गया है कि किस विषय के लिए आप जो है वो पेपर देंगे। तो ये अभी तक एक प्रश्न चिन्ह ही बना हुआ है। और जैसे सीटेट में पेपर होता है उसमें भी लैंग्वेज वन लैंग्वेज टू पूछ ली जाती है, जैसे कि पूरा आपको पेपर मिल जाता है, उसके बाद आपका जो भी भाषा हो वो आप उसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं। पर इसमें ऐसा कुछ भी जो है वो नहीं पूछा गया है।
अब देखना ये होगा कि इसमें क्या कुछ आगे चलकर जो है कोई चेंज वगैरह जो है वो किया जाता है या इसी प्रकार से कोई परीक्षा का जो लेवल होगा या परीक्षा कराने का कोई तरीका होगा उसे जो है वो रखा गया। तो मैंने सारी चीज़ें बता दी। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हुआ होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा और जो छात्र किसी भी प्रकार की दिक्कत महसूस कर रहे हैं फॉर्म भरने में, उनके साथ वीडियो को शेयर भी अवश्य कर दीजिएगा ताकि सभी लोग सही सही फॉर्म भर सकें। तो मिलते हैं चलिए अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.